नमस्कार, आयुर्वेद और आपके स्वास्थ्य से जुड़े इस विशेष कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं रश्मि भुइया शर्मा और आज हम बात करेंगे आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति की। आयुर्वेद 5000 साल पुरानी चिकित्सा पद्धति है जो हमारी आधुनिक जीवन शैली को सही दिशा देने और स्वास्थ्य के लिए लाभकारी आदतें विकसित करने में सहायक होती है। इसमें जड़ी बूटी सहित अन्य प्राकृतिक चीज़ों से दवा और रोज़मर्रा के जीवन में इस्तेमाल होने वाले पदार्थ तैयार किए जाते हैं। इनके इस्तेमाल से जीवन सुखी, तनाव मुक्त और रोग मुक्त बनता है। आयुर्वेदिक इलाज इंसान के शरीर पर ही नहीं बल्कि मन, आत्मा को भी प्रभावित करता है। आज हम बात करेंगे मौसम में बदलाव के साथ होने वाली स्वास्थ्य संबंधी तकलीफों के बारे में। मौसम में बदलाव के साथ सर्दी, खांसी या कफ होना आम बात है, लेकिन यह लंबे समय तक बनी रही तो किसी गंभीर बीमारी का भी संकेत हो सकती है। मौसमी बदलाव की वजह से होने वाली बीमारियों को आयुर्वेद किस नज़र से देखता है और किस तरह से इसका इलाज आयुर्वेद में संभव है? क्या मौसमी फ्लू के और भी कुछ असर शरीर पर हो सकते हैं? ऐसे तमाम सवालों के जवाब जानने के लिए इस खास कार्यक्रम में बने रहिए, क्योंकि आज स्टूडियो में आयुर्वेदिक चिकित्सक डॉक्टर दीप्ति रेखा शर्मा हमारे साथ मौजूद है, जो इस चिकित्सा पद्धति से हमें अवगत कराएंगे। बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर दीप्ति आपका इस शो में। किसी भी रोग की बात हम करें, मौसमी बीमारियों की बात हम करेंगे आज इस शो में, लेकिन सबसे पहले हम ये जानना चाहते हैं कि जानना चाहते हैं कि आयुर्वेद एक स्वस्थ, एक निरोगी व्यक्ति को किस रूप में देखती है, क्या प्रिंसिपल्स है या क्या सिद्धांत है आयुर्वेद के?
जी, आयुर्वेद में एक ही उद्देश्य में उद्देश्य से दिया गया है कि स्वस्थ से स्वस्थ रक्षणम आयु आयुष्टस्य, इसको पहले ही भी बताया गया है कि प्रिवेंशन कैसे किया जाए, रोग होने से पहले ही हमें प्रिवेंशन कैसे, स्वास्थ्य मेंटेन करना वो बहुत बड़ी बात है। और उसके बाद आता है कैसे हम लोग क्योर करेंगे, ट्रीटमेंट करेंगे। तो इसी उद्देश्य से इसको प्रिवेंटिव एंड क्यूरेटिव एस्पेक्ट दोनों से देखा गया है एक्चुअली। और जिसका भी जो निरोगी है, निरोगी स्टेट में अभी है, उन लोगों को भी कैसे स्वास्थ्य मेंटेन किया जाता है, ये सब औषधियाँ और इस ये सब प्रिंसिपल्स कुछ दिए हुए हैं। और काफ़ी बार देखा गया है कि आ, कुछ रोग होने से भी हम लोग को जो जो मैनेजमेंट चाहिए या फिर हर्बल मैनेजमेंट या फिर कुछ ऐसे हर्बो मिनरल प्रोडक्ट्स है हम लोग का, जिससे हम लोग इसको बहुत सही तरीके से इस्तेमाल से बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिलता है मैम।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। डॉक्टर दीप्ति, इन दिनों मौसम अगर हम देखें काफ़ी बदलाव हो रहा है, कभी गर्मी कभी बारिश, ऐसे में जो मौसमी बीमारियां होती हैं वो कौन-कौन सी हो सकती है और आयुर्वेद में उनका इलाज कैसे होता है?
जी। जी देखिए, अभी मौसमी बीमारी जैसे ये सीजनल चेंज एक हो रहा है और इस सीजनल चेंज में ही हम लोग देखेंगे कि जो फ्लूज़ आपने बोला पहले ही, फ्लू बहुत ज़्यादा बच्चों का भी हो रहा है, एडल्ट्स का भी हो रहा है और बाकी बहुत सारा डिहाइड्रेशन की वजह से भी होता है। डिहाइड्रेशन जैसे हम लोगों के पसीने की वजह से या फिर कोई कुछ हम लोगों का वर्कआउट भी अभी ज़्यादा रहता है, तो अभी हम लोगों का जो ये पसीना और ये डिहाइड्रेशन होता है, इससे हम लोगों को बहुत सारा बीमारी हो सकता है।
हम्म।
जैसे बॉडी का ये इम्बेलेंसमेंट होना, वात पित्त कफ इम्बेलेंसमेंट होना और जो है ब्लड प्रेशर हाई हो जाना, जैसे ये इलेक्ट्रोलाइट इम्बेलेंसमेंट होता है।
हम्म। हम्म।
तो हम लोग को ये बहुत ज़रूरी है कि आयुर्वेदिक जो पद्धतियाँ दिया गया है और उस पद्धतियों से बॉडी को कैसे मेंटेन किया जाए और ये जो ठंडाई कुछ चीज़ें हैं जैसे आंवला है, एलोवेरा है, इनका कुछ प्रोडक्ट्स भी हैं, क्लासिकल प्रोडक्ट्स हैं, इसको कैसे इस्तेमाल किया जाए और क्यों इसका बेसिस प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट है हम लोगों का।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सही तरीके से इसको अगर बहुत ज़्यादा अगर हम लोग जो डेली यूज़ में अगर रखेंगे, एक बार भी हम लोग अगर इस ठंडाई को हम लोग लेंगे इस इस टाइम में, तो बहुत सारा रोग जो है इस, इससे हम को इम्यूनिटी मिल सकती है।
हम्म। हम्म।
जी।
तो कहीं ना कहीं इम्यूनिटी बूस्ट करने का एक कारगर तरीका है।
हाँ जी, हाँ, हाँ, हाँ।
अगर दीप्ति जी, अगर हम बात करें बच्चों की, तो बच्चों में किस तरह से आयुर्वेद के क्या नुस्खे हो सकते हैं, क्योंकि सर्दी, खांसी, कफ, बुखार उनके लिए काफ़ी कॉमन रहा है।
हाँ। जी, बच्चों के लिए देखिए बहुत सारे प्रॉब्लम ऐसा होता है कि सीज़नल नहीं, बहुत लोगों का, बहुत बच्चों का ऐसा होता है कि हर पूरा साल ही रहता है। कुछ ऐसा होता है कि पेट का, पेट की खराबी हो गई, पेट का प्रॉब्लम, जैसे बच्चों का बहुत कॉमन प्रॉब्लम है कॉन्स्टिपेशन और बहुत ऐसा डायरिया या फिर स्कूल में जाते हैं उनको, उनको डायरिया लग जाता है, वॉमिटिंग लग जाता है।
हम्म। हम्म।
तो इसका एक बहुत अच्छा औषधि है वो त्रिफला है। सबको पता है त्रिफला क्या है।
त्रिफला, हाँ, वो आमतौर पर घर पे इस्तेमाल होता ही है कई घरों में।
हाँ जी, तो त्रिफला, हाँ। हाँ, हाँ, और, और एडल्ट्स के लिए भी नहीं, ये बच्चों के लिए भी बहुत लाभकारक है।
हम्म, हम्म, हम्म।
और जैसे हम लोग देखते हैं कि त्रिफला अगर यूज़ करना है, अगर कॉन्स्टिपेशन है या फिर बहुत दिनों से पेट का प्रॉब्लम चल रहा है, तो हम लोग त्रिफला को हनी के साथ, मधु के साथ, थोड़ा एक चम्मच त्रिफला को मधु के साथ मिक्स करके हम लोग दिया देना शुरू करते हैं।
हम्म, हम्म।
तो बच्चों का क्या होता है, इम्यूनिटी भी बूस्ट होता है, पेट का खराबी भी बहुत अच्छे तरीके से उसका इलाज भी मिल जाता है त्रिफला से।
हम्म, हम्म।
और जैसे आपको, आपके पास त्रिफला नहीं है, अगर अभी मार्केट में भी आ रहा है आम, आंवला, आंवला आ रहा है, तो आंवले का अगर जूस मिल जाए वो भी अच्छा है।
हम्म, काफ़ी अच्छा है।
आंवला बॉईल करके उसका बॉइलिंग का पानी जो है वो भी ले सकते हैं।
हम्म।
तो ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो आयुर्वेद नहीं, वो जैसा कि हमें मिलता है बाज़ार में भी मिल जाता है, तो इन सब चीज़ों से हमें बहुत लाभ मिल सकता है।
हम्म। हम्म।
जी।
सर्दी, खांसी, कफ, इनकी बात करें, ये सब के साथ एक जो साथ में आता है वो है बुखार।
हाँ।
तो इस सीज़न में किस तरह के बुखार हो सकते हैं और उनसे हम लोग किस तरह से बच सकते हैं?
इस टाइम में जैसा कि सर्दी खांसी हो रहा है, मैं सर्दी खांसी के लिए बोल रही, बोल देती हूँ कि मुलेठी एक पाउडर आता है, मुलेठी या फिर यष्टि मधु बोलते हैं उसको। तो मुलेठी सबको पता होता है, मुलेठी, मुलेठी का अगर, हाँ, मुलेठी का अगर पाउडर करके वो लिया जाए तो जिस, जो भी सर्दी खांसी अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, हम लोग का जो रेस्पिरेशन होता है उसका रेस्पिरेटरी सिस्टम में ही वो इन्फेक्शन लग जाता है।
हम्म, मुलेठी, हाँ।
जो जितना भी हो स्कूल से या फिर बाहर से जो डस्ट या फिर कुछ एलर्जन की वजह से अगर सर्दी खांसी हो रहा है ये मुलेठी पाउडर मिक्स कीजिए आप गिलोय गिलोय के साथ मिक्स कर सकते हैं, तुलसी के साथ मिक्स कर सकते हैं, इसके साथ आप लौंग, जालू ये सब दे सकते हैं।
हम्म।
तो इन सब चीज़ों से क्या होगा, आपका जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट एंड पूरा का पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम है, उनको बहुत स्ट्रेंथ मिलेगी। तो वो उस उससे क्या होगा, आपका जल्दी ये बच्चे का बच्चों का बहुत जल्दी वो सर्दी खांसी ख़त्म हो जाएगी और वो जो सिस्टम है उस सिस्टम को थोड़ा सा स्ट्रेंथ मिलेगा, वो इम्यून हो जाएगा और जितना फ्रिक्वेंटली सर्दी खांसी होता है वो कम हो जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
और अगर देखिए बुखार भी बहुत ज़्यादा है तो बुखार के लिए आप लोग अगर हम लोग बुखार के लिए क्या बोलते हैं कि 101 डिग्री सेल्सियस से उस उससे अगर ज़्यादा है तो इमरजेंसी मैनेजमेंट होता है।
हम्म।
उसको इमरजेंसी मैनेजमेंट में आपको आयुर्वेदिक कुछ काम धीरे करेगा, लेकिन उससे अगर नीचे है तो आप एलोवेरा दे सकते हैं उस टाइम पे, जो ठंडा रह, रखता है बॉडी को, एक है मुलेठी दे सकते हैं उस पर।
हम्म, हम्म।
तो ऐसा ऐसा चीज़ है जो आपको मतलब बॉडी को इस टाइम में ठंडा रखना बहुत ज़रूरी होता है।
तो इसमें खान-पान का कुछ है क्या जी?
हाँ जी।
जैसे या फिर हम लोग अपना कुछ लाइफस्टाइल बदले इन गर्मियों के दिनों में, जिससे जो जितनी भी तमाम बीमारियां होती है गर्मी के दिन या फिर बरसात के समय, तो उनसे बचा जा सके।
हम्म। जी। अ, जी, खान-पान में तो देखिए अगर अ, हम लोग जो अ, ले रहे हैं इसमें जितना हो सके जो फ्लूइड लॉस हो रहा है बॉडी से, जो इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंसमेंट, अब आपको अगर फ्लूइड लॉस हो रहा है तो उसमें क्या होगा, आपका बॉडी का जो सोडियम पोटेशियम है वो सोडियम पोटेशियम इम्बैलेंसमेंट हो जाता है। तो उस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो हम लोग का गिलोय जूस है, शतावर, शतावर जूस होता है, अश्वगंधा अश्वगंधा पाउडर मिक्स करके ले लिया, तो आंवला पाउडर में बोली रही थी, गिलोय जूस, तुलसी, पुदीना, तो इन सब चीज़ों का एक्चुअली ठंडा बनाकर लेना चाहिए।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
कोकोनट वाटर हमेशा लेना चाहिए।
हम्म, हम्म।
पहली बात तो है आपको अपना अपने बॉडी में आपको हाइड्रेशन मतलब रिहाइड्रेशन आपको मेंटेन करना ही है।
हम्म।
फिर आपका आता है जो भी आपको जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन है, इन सबको तो मेंटेन करना ही है बॉडी के एनर्जी के लिए।
हम्म।
बाकी हो गया आपका जो अ, कैसे आप उसको अ, मतलब ठीक से आप मेंटेन करेंगे, उसके लिए विटामिन है, विटामिन आपको मिल जाएगा साग सब्जी, इसमें सभी साग सब्जियां बच्चों बच्चे के टाइम से ही मतलब एकदम आ, आ, हाँ चाइल्डहुड से ही इनसे इनको मीन्स मेंटेन करना होता है आपको।
हम्म। चाइल्डहुड से ही, हाँ। हम्म।
और जितना तक हो सके आप ये ये सब चीज़ें और मिनरल्स मिनरल्स सभी चीज़ों में मिनरल्स रहता है, जैसे फ्रूट्स में ज़्यादातर फ्रूट्स लेना चाहिए, बच्चों को भी देना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और फ्रूट्स जो है वो उसका जूस नहीं बनाकर उसको ज़्यादातर आपको होल फ्रूट लेना चाहिए, जैसे ऑरेंज बच्चों को, हाँ डायरेक्टली ऑरेंज वो पूरा का पूरा विथ पल्प देना चाहिए, जैसे कि बच्चों को फाइबर भी मिलेगा उसके।
हम्म। हाँ, साबुत खिलाओ उसको, हाँ। हम्म। अच्छा, पल्प लेने से, हाँ।
हाँ पल्प, हाँ पल्प लेने से उसका फाइबर भी जाएगा और वो गैस्ट्रिक सिस्टम को भी पूरा साफ कर देगा।
हम्म। अच्छा, दीप्ति जी, सिर दर्द और थ्रोट इन्फेक्शन ये सब साथ में आने वाली <laughs> बीमारियां हैं, तो इनके लिए कोई खास नुस्खा है आयुर्वेद में?
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, अ, ये सिर दर्द, अ, अगर देखिए सिर दर्द कभी अ, अपने से नहीं आता है, मतलब ऐसा होता है कि वो माइग्रेन हो सकता है, जैसे कि आप धूप में निकलेंगे तो वो बहुत ज़्यादा उसका आपको माइग्रेन होगा, उसका भी बहुत अच्छा चिकित्सा होता है।
हम्म।
और उसका क्या है, हम लोग का जो ये नेज़ल पैसेज है, इस नेज़ल पैसेज को एक्चुअली बोला गया है आपके ब्रेन तक एक ये पैसेज है, आपको द्वार बोला गया है, इससे इससे ही आपको पूरा का पूरा इन्फेक्शन जा सकता है, आपका पूरा कंडीशन जो है हेडेक का। तो इससे क्या करते हैं हम लोगों का एक पंचकर्मा थेरेपी है नशा।
हम्म।
अगर बहुत दिनों से लोग हेडेक में ये कर रहे हैं, बहुत हेडेक हो रहा है उनका, तो नशा कर्म जो होता है उसमें हम लोग अनुतेल, आपने सुना ही होगा, अनुतेल है, शतबिंदु तेलम है, तो इन इन सब तेलों के बारे।
हम्म। हम्म। ऐसे भी इसमें एक चीज़ मैं जानना चाहूँगी, हम कई बार जब सर्दी खांसी होता है तब भी तेल का इस्तेमाल घर में किया जाता है, क्या उसी तरह का कुछ है इसमें भी?
हाँ। हाँ। हाँ, जैसे देखिए कोविड के टाइम में मोदी जी ने भी एक आयुष मंत्रालय के तरफ से एक गाइडलाइन आया था, उसमें अनुतेल का बहुत उल्लेख किया गया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अनुतेल जो है इसका उसको बोला गया है जैसे भी नेज़ल पैसेज में कुछ रहे, इस आपका नेज़ल पैसेज जो है ये पूरा का पूरा पोर्स है और यहाँ पे हाईली वास्कुलर सप्लाई है, मतलब ब्लड सप्लाई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर इन स, ये पोर्स खुले रहेंगे तो वायरस एंड बैक्टीरिया भी आप अंदर तक जा सकते हैं।
हाँ, इनहेल हो सकता है, हाँ।
तो क्या है कि अनुतेल या फिर शतबिंदु तेल ऐसा औषधि है जो आपके नेज़ल पैसेज में ही बैक्टीरिया एंड वायरस को कैप्चर कर लेगा और उसको मतलब आ, ये फाइट करेगा आपके आपके इन्फेक्शन को।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये एक बहुत अच्छा है। और आ, वो अंदर जाने के बाद, अनुतेल अंदर जाने के बाद पूरा का पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम उसको भी क्लियर करके ले जाएगा और जो आपको जो इन्फेक्शन आपके लंग्स तक जाने वाले थे वो स्टमक तक चले जाएंगे और बाहर हो जाएंगे।
अच्छा।
तो कोविड का भी यही था।
अच्छा।
तो इससे आपको जो भी आपको तेल मिले, जैसे अनुतेल मैंने बोला, शतबिंदु, ये सब क्लासिकल मेडिसिन हैं।
हम्म।
तो इन सब क्लासिकल मेडिसिन से एक्चुअली आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट, मतलब मल्टी डायमेंशनल बेनिफिट मिल जाएगा।
ये पंचकर्मा की आप बात कर रहे हैं, हमने भी सुना है कि काफ़ी जो आयुर्वेद में है काफ़ी अच्छी चिकित्सा पद्धति है।
हाँ। जी।
तो हम ये पंचकर्मा एक्चुअली क्या है और कैसे किया जाता है या फिर किन-किन बीमारियों में इसका इस्तेमाल होता है, ये जानना चाहते हैं।
हाँ। जी, पंचकर्मा जो है ये पाँच पाँच थेरेपीज होता है।
हम्म।
इसमें वमन, विरेचन, आस्थापन बस्ती, अनुपासन बस्ती और नशा कर्म को इंक्लूड किया गया है।
हम्म।
जैसे मैंने नशा के बारे में थोड़ी देर पहले ही बताया। वमन होता है कि आपके जो स्टमक से जो अपर गैस्ट्राइटिस गैस्ट्राइटिक एरिया है उसमें जो जो इन्फेक्शंस बनते हैं, जो जो इसमें कुछ बीमारी बनते हैं, तो उनको वमन कर्म से कुछ मेडिसिन पिला खिलाया जाता है या फिर पिलाया जाता है और उनसे कुछ फोर्सफुली कुछ वॉमिटिंग किया कराया जाता है, जैसे कि आपका पूरा पैसेज क्लियर हो जाए, उसको वमन बोलते हैं, उसका मिरेकुलस रिजल्ट होता है। फिर विरेचन जो आपका लोअर गैस्ट्रिक एरिया होता है, जैसे इंटेस्टाइन हो गया, उसमें कुछ इन्फेक्शन जैसे क्रॉनिक डिसेंट्री हो गया, आईबीएस का प्रॉब्लम हो गया, तो उसमें भी कुछ औषधियाँ ऐसे खिला के लोगों को फोर्सफुली इवैक्यूएशन किया जाता है, उससे परगेशन किया जाता है, वो भी एक पद्धति होता है।
हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म।
वस्ती जो है आपका जो यूरिनरी ब्लैडर में कुछ प्रॉब्लम रहा है वो, या फिर उस न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम कुछ रहा, वस्ती कर्म से उसको मतलब जैसे पैरालिसिस हो गया, इन सब चीज़ों में हम लोग वस्ती कर्म दे के, या फिर किसी का इनफर्टिलिटी का प्रॉब्लम रहा, उत्तर वस्ती देते हैं उनको हम, यूटेराइन पूरा का पूरा यूटेराइन कैविटी जो है उसको साफ किया जाता है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
फिर इन सब एक्चुअली ये सब पूरा का पूरा पद्धति जो है आयुर्वेदिक क्लासिकल पद्धतियाँ है और इसका साइंटिफिक अभी एविडेंस बेस्ड इसका रिसर्च हो चुका है और अभी भी हो रहा है।
हम्म।
और जिस हाँ, तो पंचकर्मा का पूरा जो जो थेरेपीज़ है, पांच थेरेपीज़, और उससे पहले हम लोग पूर्वकर्म करते हैं।
जी, बिल्कुल।
और पूर्वकर्म होता है एक तो आपका बॉडी को पूरा प्रिपेयर किया जाता है, अभ्यंगम बोलते हैं उसको। अभ्यंगम मीन्स आपका होल बॉडी मसाज दिया जाता है पहले, फिर उसको स्टीम दिया जाता है जिससे डिटॉक्सिफिकेशन हो जाए, बॉडी का जो कुछ टॉक्सिसिटी है वो निकल जाए, और बॉडी का पूरा मीन्स जो जो हम लोग बाहर से खाते हैं या फिर कुछ मेडिसिन हम लोग लेते हैं जिससे कि टॉक्सिन्स बनते हैं, तो उसको उसको निकाल दिया जाता है।
जी। तो कहीं ना कहीं शरीर के जो शुद्धिकरण है वो पंचकर्मा के जरिए होता है।
हाँ, शुद्धिकरण, हाँ, this is a process of purification actually.
चर्चा हम doctor बिल्कुल डॉक्टर दीप्ति, चर्चा हम जारी रखेंगे, लेकिन पहले एक ब्रेक ले लेते हैं।
हाँ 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 जी,
आज हम बात कर रहे हैं आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति की और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है आयुर्वेदिक चिकित्सक डॉक्टर दीप्ति रेखा शर्मा जी, जो हमें बता रही थी इससे पहले ब्रेक में जाने से पहले कि पंचकर्मा क्या है, क्या ये पद्धति है। और अब उनसे हम ये जानना चाहेंगे कि जो पंचकर्मा पद्धति है अगर किस तरह से शरीर की शुद्धि करती है, जिस तरह आप बता रही थी कि शरीर के शोधन किया जाता है तो किस तरह से शुद्धि करती है, और क्या जो जॉइंट जो पेन की जो समस्या है लोगों में, क्या वो भी उससे दूर हो सकता है?
जी, ये पंचकर्मा थेरेपी से जॉइंट पेन में बहुत अच्छा असर दिखता है। और ये जो है जॉइंट पेन जो है हम लोग का कभी ऑर्थोपेडिक होता है और कभी न्यूरोलॉजिकल होता है। कभी आप को दिखेगा कि लोअर बैक में ज़्यादा पेन है तो वहाँ पे लंबर एरिया से साइटिक नर्व शुरू होता है, तो वहाँ पे नर्व न्यूरॉन्स नर्व रहने की वजह से वो न्यूरोलॉजिकल हो जाते हैं। जो साइटिक पेन है तो एकदम नीचे तक आपको पेन होता है, एक पैर में या फिर दो दोनों पैर में।
हम्म।
और नेक्स्ट होता है आपका ऑर्थोपेडिक्स, जैसे आर्थराइटिस हो गया। आर्थराइटिस में प्रॉब्लम जैसे महिलाओं को होता है बहुत ज़्यादा, एक एज के बाद 40 या फिर 50 एज के बाद आफ्टर मेनोपॉज दिखता है।
हम्म।
और ये आपका बॉडी में कैल्शियम विटामिन डी डेफिशिएंसी की वजह से भी हो सकता है।
ये जिसे हम लोग ऑस्टियोआर्थराइटिस, हाँ।
हाँ, ऑस्टियोआर्थराइटिस ये ऑस्टियोपोरोसिस से ये शुरू होता है ऑस्टियोआर्थराइटिस।
अच्छा।
इसमें खान पान का भी बहुत ध्यान रखना होता है और हम लोग पंचकर्मा इसमें बहुत अच्छा रिजल्ट हम लोग देख रहे हैं। हम अभी भी पंचकर्मा हम लोग करते हैं क्लिनिक में, या फिर पंचकर्मा थेरेपी से उस जॉइंट को टारगेट किया जाता है बहुत ज़्यादा जिसमें दर्द हो, और उस दर्द को एक्चुअली वहाँ पे जो एरिया है उस वो सिर्फ हड्डियों को नहीं टारगेट करते, पूरा का पूरा एरिया जो है सॉफ्ट टिश्यूज़ जो है उसमें, और उस टिश्यू को हम लोग क्या करते हैं टारगेट करके उसमें कुछ तेल हम लोग पहले उसमें उसको कटी बस्ती या फिर अगर आपको पेन लंबर एरिया में है या फिर अपर बैक या लोअर बैक में है, जहाँ पे भी है, इसको आप स्पॉन्डिलाइटिस भी बोल सकते हैं, जैसे कि सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस या फिर लंबर स्पॉन्डिलाइटिस, तो वहाँ पे कटिवस्ती या ग्रीवावस्ती से हम लोग ट्रीटमेंट करते हैं।
हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
एक तेल दिया जाता है और तेल को रख के, गरम तेल को रख के और, और उसमें उसके बाद थोड़े थोड़े टाइम के बाद उसको निकाला जाता है, फिर गरम तेल पोर किया जाता है।
हम्म। हम्म।
देन उसके बाद क्या होता है कि उसको उसका जो नर्व है वो नर्व रिलैक्स हो जाता है और उसके बाद हम लोग स्टीम अप्लाई करते हैं, वो उसका बेनिफिट बहुत है।
हम्म।
और उस स्टीम भी हम लोग दशमूल क्वाथ या फिर जो क्वाथ काढ़ा जो बोलते हैं, हाँ, उस काढ़ा काढ़ा से दिया जाता है।
हम्म। काढ़ा, हाँ। हम्म।
स्टीम जो है, वेपर जो है, जिससे कि नर्व रूट्स पूरा खुल जाए, ब्लॉकेज उसका निकल जाए। तो हर एक जॉइंट का जिसमें भी पेन हो उस जॉइंट को हम लोग उसी तरह से ट्रीटमेंट करते हैं। और न्यूरोलॉजिकल भी हो गया तो अगर साइटिक हो, साइटिका हो गया या फिर हाथ में कुछ न्यूरोलॉजिकल डिजीज़ हो गया, उसका भी अलग-अलग पंचकर्मा थेरेपी से हम लोग कर सकते हैं।
हम्म।
जी।
हम्म, लेकिन ये समझना भी ज़रूरी है ना कि जॉइंट पेन का आखिर वजह क्या है और कितना खतरनाक हो सकता है, ये भी।
हाँ, वजह मैंने जैसे बताया, हाँ, बहुत हाँ, जॉइंट पेन जो है वो बहुत एक बहुत बड़ा टॉपिक है और एक्चुअली वो कॉजेज़ भी उसका बहुत ज़्यादा होता है कि किस कभी डेफिशिएंसी से हो सकता है और कभी बहुत ज़्यादा टायर्डनेस, थकान की वजह से भी हो सकता है।
हम्म। हम्म।
तो ये सब जो है पूरा का सारा हम लोग इंक्लूड कर सकते हैं पंचकर्मा थेरेपी से। और थेरेपी के मतलब अगर आपको टायर्डनेस से भी हो सकता है तो वो क्या है कि हम लोग रिजुविनेशन प्रोसेस होता है एक पंचकर्मा, तो उस रिजुविनेशन जो सेल डैमेज होता है उनको भी हम ठीक कर सकते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
हम्म।
लेकिन क्या कभी जो जॉइंट पेन है वो किसी गंभीर बीमारी का भी संकेत हो सकता है, कोई किसी तरह का लक्षण जो?
हम्म। हाँ, जैसे आप रूमेटिक रूमेटिक ले लीजिए, तो रूमेटिज्म जो है, रूमेटिक आर्थराइटिस जो है वो गंभीर बीमारी का लक्षण हो सकता है, क्योंकि वो जैसे आपका आ, कुछ ऐसी ऐसा कंडीशंस होता है कि आपको आम आम एक्चुअली फ्री रेडिकल जो बनता है बॉडी में, उससे आपका क्या होता है वो क्रिस्टल्स बन जाते हैं, या फिर यूरिक एसिड, यूरिक एसिड बनने से हमको पहले ही पता चल जाता है कि शायद इस पर किडनी डिजीज़ इन्वॉल्व हो सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसी हिसाब से आपको डायग्नोसिस पहले प्रॉपर हम लोग करते हैं, उसके बाद उस हिसाब से हम लोग क्या-क्या मेडिसिन उस पे देना होता है और क्या पंचकर्मा थेरेपी, जैसे रूमेटिज्म में हो गया हम लोग उसमें ऑयल अप्लाई नहीं करते हैं, तो उसको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि ऑस्टियो आर्थराइटिस है या फिर रूमेटिक आर्थराइटिस है।
हम्म। हम्म। अच्छा, हाँ, हाँ।
तो identification process is very important, उसके बाद ही हम लोग हाँ पहचान, हाँ जी, हाँ।
पहले पहचानना पड़ेगा कि रोग क्या है। जी बिल्कुल। अ, एक चीज़ और है कि अ, कई महिलाएं, खासकर अगर हम बात करें कमर दर्द की, तो कई महिलाएं इसकी शक-, शिकार हैं, पुरुषों में भी होता है लेकिन महिलाएं इसकी ज़्यादा शिकार है।
हाँ।
तो ऐसा कोई आयुर्वेदिक नुस्खा उनके लिए या फिर किस तरह से उपचार किया जा सकता है?
देखिए, कुछ क्लासिकल मेडिसिन्स मैं बता सकती हूँ यहाँ पे, कुछ पेटेंटेड मेडिसिन्स नहीं बताऊंगी, लेकिन क्लासिकल मेडिसिन जैसे हो गया न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम जैसे मैंने बताया, और महिलाओं के महिलाओं के लिए खासकर ऐसा होता है कि वो लोग बहुत देर तक स्टैंडिंग पोजीशन में रहना पड़ता है उनको किचन में या फिर कहीं पे, तो उस उसके लिए उनको थोड़ा सा कंप्रेशन बनता है उस एरिया में, लोअर बैक में, तो उसको रिलीज़ करने के लिए महामाशा ऑयल रहता है, महानारायण ऑयल रहता है।
हम्म। हम्म।
ये सब आयुर्वेदिक मेडिसिन हैं जो सिर्फ ऑयल नहीं है, उसमें बहुत सारे हर्ब्स इंक्लूड किया गया है और वो हर्ब्स उसमें काम करते हैं, उस एरिया में काम करते हैं। और जब भी आप ऑयल अप्लाई करें, अगर पेन है, आ, मतलब ऐसा नहीं कि वो इंजरी वाला पेन, लेकिन आपको अगर पेन है, हमेशा याद रखिएगा कि वो तेल अप्लाई करने के बाद आप steam steam any form of steam आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर हॉट फॉर्मेंटेशन जैसे हॉट वाटर बैग हो गया, गर्म टॉवेल से उसको आ, ये कर लिया, रैप कर लिया उस एरिया को, तो ये सब अगर करेंगे आपको बेनिफिट ज़्यादा मिलेगा क्योंकि वो तेल जो है वो एब्जॉर्ब हो चुका होगा आपके बॉडी में।
हम्म। हम्म।
जी।
हम्म, हम्म। तो कई बार क्या होता है कि एलोपैथी इलाज कराते हैं, लेकिन उसके बाद एक विकल्प के तौर पे लिया जाता है कि चलो एलोपैथी में कुछ नहीं हो रहा है तो आयुर्वेद की तरफ चलते हैं, लेकिन उसके बाद जहन में होता है कि क्या जो एलोपैथी हम करवा रहे हैं उसके साथ-साथ आयुर्वेद चल सकता है कि नहीं?
हाँ। जी। हाँ, वो एक बात होता है कि लेकिन कभी डॉक्टर्स को ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको ड्रग आपके ड्रग्स के साथ इंटरेक्शन तो नहीं है। एलोपैथिक एंड आयुर्वेदिक कभी कभार इंटरेक्शन हो सकता है, ड्रग इंटरेक्शन या ड्रग एडवर्स इफेक्ट, उसको देखते हुए हम लोग डिसाइड करेंगे कि हाँ अगर ये चल सकता है, या फिर देखिए आप कुछ भी पैथी का आप मेडिसिन लीजिए लेकिन थेरेपी आप ले सकते हैं, बाहर का एक्सटर्नल थेरेपी जो है वो अगर कराएंगे तो उसका भी उसका भी बेनिफिट ज़्यादा मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो है कि आयुर्वेद तो बेस्ट है क्योंकि उसमें आपको जो साइड इफ़ेक्ट्स है वो बहुत नॉमिनल रहता है। क्योंकि साइड इफ़ेक्ट्स नॉमिनल मैं क्यों बोल रही हूँ, जैसे कि आप बहुत ज़्यादा मतलब एक्सेस में ले लिया या फिर बहुत कम ले लिया, इसमें भी कुछ बन सकता है साइड इफ़ेक्ट्स।
हम्म।
तो इसलिए जानना ज़रूरी है क्या प्रॉपर अमाउंट प्रॉपर डोजेस में उसका उसको लेना होता है। जी।
हाँ, जी डॉक्टर दीप्ति, एक सवाल मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आयुर्वेद जो है वो 5000 साल पुरानी चिकित्सा पद्धति है, लेकिन जो एलोपैथी है वो शायद उसके 2000 साल बाद आई है।
हम्म।
उसके बावजूद एलोपैथी का जो प्रचलन है वो बहुत ज़्यादा है, जबकि आयुर्वेद का प्रचलन है लेकिन उतना ज़्यादा नहीं है जितना कि एलोपैथी का है।
हम्म।
तो आपको क्या लगता है ऐसा क्यों है, या इसके इसके प्रचार प्रसार में कोई कमी है या फिर क्या है? हालांकि आयुष मंत्रालय जब से आया तब से काफ़ी प्रचार हुआ है इसका।
जी देखिए, आप सबको पता ही होगा कि हम लोग ब्रिटिश के अंदर में थे, तो हम लोगों को western culture, western medical system भी फॉलो, वेस्टर्न एजुकेशनल सिस्टम, ये सबको फॉलो करना हम लोगों का आ, मतलब हो गया था कि कंपल्शन बन गया था।
हम्म। था, हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन अभी क्या है, जैसे कि जैसा ही हम लोगों का ये, ये गवर्नमेंट आया और इस गवर्नमेंट का जो अभी हम लोगों का आयुष कैबिनेट मिनिस्ट्री मिल गया है, अब ये माननीय सर्बानंद सोनोवाल जी भी हैं।
हम्म, हम्म।
और हमें हमें पता है कि ये सिस्टम जो है अभी जो ग्लोबल ट्रेडिशनल मेडिसिनल सिस्टम का जो वर्ल्ड ट्रेड वर्ल्ड सेंटर है वो गुजरात में जामनगर में बन गया है।
हम्म।
तो पूरा होल वर्ल्ड में ट्रेडिशनल हीलिंग सिस्टम का सेंटर है वो।
हम्म, हम्म।
तो हम लोग के पास अभी फिर से वो अवसर है और हम लोग फिर से ग्रो कर रहे हैं। और
मॉडर्न मेडिसिन की तरफ भी जा रहा है आयुर्वेद, सर्जरीज वगैरह भी होती है।
हाँ। हाँ, सर्जरी उस हम लोग का पूरा क्लासिकल सर्जरी सर्जरी प्रोसीडियर है।
हम्म, हम्म, हम्म।
पैरासर्जिकल प्रोसीजर्स हैं, जैसे पाइल्स में बहुत अच्छा प्रोसीजर होता है क्षारसूत्र का, और बहुत सारा ऐसा प्रोसीजर्स है, डेंटल प्रोसीजर्स होता है, विदाउट एनेस्थीसिया कुछ प्रोसीजर्स होता है और इस इस टाइप का होता है, लेकिन इसको थोड़ा सा और प्रचार का ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
ठीक बोला आपने।
कहीं ना कहीं बहुत ज़रूरत है।
हाँ हाँ।
तो गंभीर से जो गंभीर बीमारियां होती है उसे भी ब- कहते हैं कि आयुर्वेद जड़ से ख़त्म करता है, तो कितना बड़ा महत्व है इसमें?
हाँ। हाँ, क्रॉनिक, जो क्रॉनिक होते हैं, हाँ हाँ, जटिल बीमारियां होता है।
जो हाँ, जो जटिल बीमारियां होती है बहुत।
ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि एक्यूट कंडीशन में जैसे हार्ट अटैक हो गया, स्ट्रोक हो गया, उस पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगा, क्योंकि हालांकि हम लोगों का ये मेडिसिन जो है वो बहुत हर्बल होता है, तो सिंपल मेडिसिन होते हैं।
हम्म।
लेकिन जो क्रॉनिक मेडिसिन है, क्रॉनिक बीमारियां हैं जैसे I B S, irritable bowel syndrome, बहुत लोगों का प्रॉब्लम रहता है, अल्सरेटिव कोलाइटिस का प्रॉब्लम, या फिर बहुत जैसे कि आप जॉइंट पेन का प्रॉब्लम आप ले लीजिए, तो इनमें मिरेकुलस रिजल्ट मिल सकता है।
hmm. हम्म। हम्म, हम्म।
और वो भी एक दो दिन के लिए नहीं, ये पूरा परमानेंटली उसका उसका इफ़ेक्ट हो सकता है, परमानेंट इफ़ेक्ट। तो लोगों को थोड़ा सा ये अवेयरनेस की ज़रूरत भी है। और जैसा कि हम लोग भी पूरा का पूरा आयुर्वेद प्रैक्टिस, ऑथेंटिक आयुर्वेद प्रैक्टिस कर रहे हैं, और बाहर इंडिया में बहुत जगह में ऑथेंटिक आयुर्वेदिक प्रैक्टिस हो रहा है, जैसे आपको पता ही है केरल में बहुत अच्छा आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट होता है, और वहाँ पे तो ऐसा है कि फॉरेन से आते हैं और लोग, और उन वहाँ पे सिक्स मंथ के लिए भी अपॉइंटमेंट के लिए बुक बुकिंग करना पड़ता है, तो ऐसा है।
हम्म। बिल्कुल।
और हमें पता ही है केन्या का प्राइम मिनिस्टर, उनका उनकी बेटी जो थी उनका आई सर्जरी आयुर्वेदिक आयुर्वेदिक से हुआ था, और अभी वो अभी अभी फिलहाल आई थी, मोदी जी से मिल के गई है।
हम्म।
तो आयुर्वेदिक वे ऑफ हीलिंग बहुत अच्छा है।
बहुत अच्छी पद्धति है जिस तरह आप बता रही हैं।
हाँ, बहुत अच्छी पद्धति।
अ, एक आखिरी सवाल और जा, हम चाहेंगे हमारे दर्शकों को भी सलाह दे कि जो स्वस्थ लोग हैं वो किस तरह से आयुर्वेद का फ़ायदा उठा सकते हैं।
जो स्वस्थ, और मैंने एकदम पहले ही बताया कि स्वस्थ स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षणम, इस ये कहते हुए आपको खान पान का बहुत जब ये ये प्रॉपरली खान पान लेना चाहिए, बाहर का बहुत चीज़ कम लेना चाहिए, और पानी बहुत ज़्यादातर ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए। और जैसे आयुर्वेदिक का कुछ ऐसा है कि सप्लीमेंट्स होता है, जैसे अश्वगंधा हो हो सके हो सके तो लेना चाहिए, बेल बहुत अच्छा होता है, शतावर अच्छा होता है, पुदीना, मुलेठी, और आपके किचन में जो जो स्पाइसेस होता है वो एक आयुर्वेद आयुर्वेदिक से ही होता है।
हम्म।
जैसे ये हो गया आपका हल्दी हो गया, हल्दी हल्दी एक मैजिक रेमेडी होता है, बहुत सारे एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी एलर्जिक।
हाँ। हम्म।
आपको हाँ, आपको सर्दी हाँ सर्दी जुकाम हो रहा होगा तो आप हल्दी आप दूध से मिलाकर ले लीजिए, दो दिन में वो ख़त्म हो जाएगा।
हाँ, कहीं पे भी हम लोग जब दूध के साथ भी लेते हैं हल्दी, हाँ। हम्म।
तो ऐसा है उसका फ़ायदा आप घर में ही है, आपको फ़ायदा उठाना होता है।
जी डॉक्टर दीप्ति जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आज इस शो में आप आए, अपना कीमती जो वक्त है हमारे लिए निकाला, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
जी। Yes, thank you.
तो आज हमने आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति को जाना, कैसे बारिश के मौसम में आप खुद को स्वस्थ रख सकते हैं, कैसे मौसमी बीमारियों से उत्पन्न होने वाली जटिल परिस्थितियों से निपटा जा सकता है और आयुर्वेद की इसमें कितनी अहम भूमिका है, इन सब पर हमने गहराई से चर्चा की। वक्त हो चला है कार्यक्रम को समाप्त करने का। हमारे साथ इस कार्यक्रम से जुड़ने के लिए आप सभी को धन्यवाद।